Hello friends, मैं हूं सुनील कुमार पांडे और एडू PLANT में आप सभी का स्वागत है। आज मैं टीचिंग ऑफ English के speaking skill के बारे में बात करूंगा। तो आइए समझते हैं speaking skill को, उसके डेफिनेशन को, characteristics, टाइप्स और एक्टिविटीज़ जो कि speaking skill को डेवलप करने में काम आते हैं, और साथ ही साथ कैसे हम इस स्किल को इवेल्युएट कर सकते हैं। So let's begin with the concept meaning here. Very simple language. We have the meaning like speaking skill is the ability to make meaningful sounds, words, phrases and sentences using vocal organs. Speaking skill is also known as oral skill or communicative skill. So ये बहुत ही सिंपल मीनिंग मैंने आपको बताया है। आगे चलते हैं कि speaking skill में वो कौन-कौन सी एक्शंस, वो कौन-कौन सी एक्टिविटीज़ हैं जो इन्वॉल्व होते हैं। वैसे speaking तो बहुत ही ऑटोमेटिकली होता है, बट इस ऑटोमेटिसिटी में भी बहुत सारे छोटे-छोटे एक्शंस मिले रहते हैं। तो देखिए क्या कुछ एक्शंस है इवन एक सेंटेंस को भी प्रोड्यूस करने में। Number one is conceptualization, means generation of idea. पहले हम सोचते हैं कि हमें क्या बोलना है, फिर फॉर्मुलेशन, अपने सेंटेंस को आप फ्रेम करते हो माइंड में, इसके लिए क्या वर्ड इस्तेमाल होगा, ग्रामर क्या लगाना है, ये सारी चीज़ें हम फॉर्मुलेट करते हैं माइंड में। Then is the articulation, means हम उस सेंटेंस को अटर करते हैं, बोलते हैं करेक्ट प्रोनाउंसिएशन और प्रॉपर लाउडनेस के साथ। साथ ही साथ हम अपने बॉडी language को और फेशियल एक्सप्रेशन को भी यूज करते हैं। सो ये सारी ही चीज़ें इवन एक सिंगल सेंटेंस बोलने में यूज किए जाते हैं। वेल, नाउ द सिग्निफिकेंस और importance of speaking skill. Let's go to the significance और इंपॉर्टेंस ऑफ speaking skill. तो आइए समझते हैं कि speaking skill क्यों इंपॉर्टेंट है। नंबर वन, लिंगुअल इंपॉर्टेंस। सबसे पहला जो इंपॉर्टेंस हम देख रहे हैं वो है language रिलेटेड इंपॉर्टेंस। अगर हम speaking सही करते हैं तो बाकी के अन्य जो language से संबंधित रीडिंग है, राइटिंग है, लिसनिंग है, वो भी हमारा इंप्रूव हो जाता है। नंबर टू, एजुकेशनल और एकेडमिक इंपॉर्टेंस। हमारे पढ़ाई लिखाई और शिक्षा में भी इसका बहुत उपयोग है। सोशल इंपॉर्टेंस, हमें समाज में अपने आप को एडजस्ट करने के लिए भी इसका speaking का बहुत इंपॉर्टेंस है। कम्युनिकेशनल एंड इंफॉर्मेशनल इंपॉर्टेंस, हम किसी भी बात को आगे पहुंचाने के लिए, किसी को इन्फॉर्मेशन देने के लिए भी speaking का यूज करते हैं। सो यहाँ भी इसका इंपॉर्टेंस है। इकोनॉमिकल इंपॉर्टेंस, इकोनॉमिकल इंपॉर्टेंस को जरा समझ लीजिए कि अगर आप किसी को कम्युनिकेट करना हो और अगर आप लिखते हैं तो आपको बहुत टाइम लगेगा, लेकिन आप उसको अगर बोल करके बता देते हैं तो बहुत ही आसानी से और जल्दी हो जाता है। यहाँ पर इकोनॉमिकल का मतलब है कि आपके टाइम को और एनर्जी को बचाता है। नेक्स्ट वन इज ऑक्यूपेशनल और प्रोफेशनल इंपॉर्टेंस। आप स्पोकन English के ही जरिए से कुछ ऑक्यूपेशन प्राप्त कर सकते हैं या फिर जो ऑक्यूपेशन आपका है उसमें और बेहतर कर सकते हैं, और आपका प्रोफेशनल इंपॉर्टेंस या प्रोफेशनल डेवलपमेंट भी इसके थ्रू हो सकता है। Next one is promotional importance. बहुत बार होता है कि प्रमोशन में भी हमारा स्पोकन English काम आता है कि हमें आगे और बेहतर काम, बेहतर अपॉर्चुनिटी और प्रमोशंस वगैरह मिलते हैं। Next one is personal importance. Speaking का अपना पर्सनल इंपॉर्टेंस है, हमारा पर्सनालिटी डेवलपमेंट का एक हिस्सा होता है ये, और हमारे डेली लाइफ में बहुत सारे काम होते हैं जिसको कि हम speaking के थ्रू, स्पोकन English के थ्रू कर सकते हैं। Now we are proceeding towards nature of speaking skill या फिर कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ speaking skill. इसके कैरेक्टरिस्टिक्स या नेचर को देखें। Number one, speaking is an interactive process, no doubt. It is knowledge and skill based. इसमें हमें नॉलेज की भी जरूरत होगी speaking में, और स्किल, बोलने के भी स्किल हमारा इसमें जुड़ा हुआ है। इट इज ओरल, हम जुबानी करते हैं इसको। Next one is it uses vocal organs. हमारे जो वोकल ऑर्गन्स है, लंग्स से लेकर के लिप्स तक, टिथरेज, टीथ, पैलेट, टंग, ये सारी चीजें हैं, इसका इस्तेमाल स्पोकन English में होता है। Requires words and grammar, words की आवश्यकता पड़ेगी, ग्रामर की आवश्यकता पड़ेगी। Includes non linguistic elements. Spoken English में नॉन लिंग्विस्टिक एलिमेंट्स की भी जरूरत पड़ती है। नॉन लिंग्विस्टिक कहने का मतलब है कि language से अलग, जैसे हम स्ट्रेस लगा देते हैं, फेशियल एक्सप्रेशन देते हैं, जेस्चर लगाते हैं, ये सारी चीजें नॉन लिंग्विस्टिक एलिमेंट्स में आते हैं। इट इज टेम्पोरल. यहाँ पर कहने का मतलब है कि जब हम कोई सेंटेंस बोलते हैं तो वो थोड़े देर में फिर वो वहां से गायब हो जाता है। रिटर्न टेक्स्ट जो है वो तो रहता है, परमानेंट रख सकते हैं सेव करके, लेकिन बोली गई बातें जो होती है वो टेम्पोरल होती है, थोड़ी देर में ये हवा में विलीन हो जाती है। Next one is demands quick decision. अब वर्ड्स क्या लगाना है किसी भी सेंटेंस को फ्रेम करने के लिए, what words you are going to choose, क्योंकि एक ही सेंटेंस को अलग अलग वर्ड्स के साथ हम फ्रेम कर सकते हैं। सो, यहाँ पर हमें टाइम नहीं मिलता है। लिखने में क्या होता है कि लिखने में हमें टाइम मिलता है सोचने का, और फिर नए नए वर्ड्स हमारे माइंड में आते रहते हैं। यहाँ पर है कि फटाफट से हमें बोलना होता है, फटाफट से डिसीजन लेकर के सेंटेंस फ्रेम करना होता है।
Next one is requires fast oral production. और एक बार जब डिसीजन आपने ले लिया कि हमें ये सेंटेंस बोलना है तो उसको करेक्ट प्रोनाउंसिएशन के साथ आपको उसको प्रोड्यूस करना होता है, बोलना होता है। Then is demands automaticity through practice. और ये बार बार प्रैक्टिस करने के बाद जो speaking है, English speaking, उसमें ऑटोमेटिसिटी आ, आ जानी चाहिए कि ऑटोमेटिकली ये सेंटेंस फ्रेम हो, ग्रामर सूटेबल लगे और ऑटोमेटिकली अपने आप स्वतः सेंटेंसेस बोले जाने चाहिए। So this is all about nature. Now objectives of teaching speaking skill, कि speaking skill पढ़ाने के हमारे क्या-क्या उद्देश्य होते हैं। तो बढ़ते हैं उद्देश्य की ओर। Number one is to enable the students to express orally. Two, to cultivate the habit of speaking English. Third, to make them able to use language suited to situation. Fourth, to cultivate the habit of correct pronunciation, stress and intonation. Five, to make them able to use appropriate words, phrases and sentences for speaking. Sixth, to enable them to use long sentences and to express the complete thought correctly. Seven, to remove hesitations related to speaking or public speaking. Eighth, to make them able to use speech manners with correct postures and gestures. Ninth, to enable them to use varied types of sentences in speaking, like affirmative sentences, interrogative, exclamatory, etc. Tenth, to enable them to present ideas in logical sequence and proper fluency and confidence. Now, types of speaking. So based on modes, purpose and place, speaking can be of different types. कि जो speaking है वो कितने टाइप के हो सकते हैं, तो आप देखिए कुछ टाइप्स मैंने यहाँ आपको बताए हैं, बाकी अलग-अलग क्राइटेरिया के ऊपर ये अलग-अलग टाइप्स के हो सकते हैं। But still we have 15 types here. Formal, informal, interactional, referential, expressive, transactional, phatic, monologue, dialogue, face to face, telephonic, discussion, presentation, lecture, speech, etcetera. तो ये आपके 15 टाइप्स हैं speaking के। And then we have characteristics of an effective speaker, कि कोई व्यक्ति प्रभावशाली तरीके से बोलता हो English, उसकी क्या निशानियां हैं, उसके क्या विशेषताएं हैं। Characteristics number 1 is confident.
वो व्यक्ति कॉन्फिडेंट होगा। स्पीक्स क्लियरली, साफ स्पष्ट, जितना लाउडनेस होना चाहिए उतने लाउड और क्लैरिटी के साथ बोलेगा। यूजेस करेक्ट प्रोनाउंसिएशन, सही उच्चारण का यूज करेगा। Speaks in normal speed, speed ना तो बहुत ज्यादा रखेगा ना ही बहुत कम। यूजेस डायनामिक्स, डायनामिक्स कहने का मतलब है सिचुएशन के हिसाब से उतार चढ़ाव, चेंजेस लाते रहेगा, वो मोनोटोनी में नहीं बोलेगा। Next one is possesses powerful active vocabulary, उसकी बहुत अच्छी होगी vocabulary. Makes eye contact, smiles and shows warmth, eye contact लोगों के साथ बनाता है, मुस्कुराता है, सही एक्सप्रेशन, एक रैपो बनाता है ऑडियंस के साथ। Next one is takes care of fluency, appropriacy and accuracy, वो फ्लुएंसी को प्रॉपर बनाए रखता है और अप्रोप्रिएट वर्ड, अप्रोप्रिएट ग्रामर का यूज हो रहा है इसका ध्यान रखता है, प्लस एक्यूरेसी, एक्यूरेट बोलता है, कहीं गलतियां नहीं करता है। So these were the 8 characteristics of an effective speaker. Now we are going towards activities to develop speaking skill. Speaking skill को डेवलप करने के लिए हमारे पास क्या-क्या एक्टिविटीज हैं जो हम यूज करते हैं पढ़ाने के दौरान। तो चलिए मैं एक एक करके आपको बता देता हूं और बहुत ही ब्रीफ में, बहुत ही शॉर्ट में मैं इसको एक्सप्लेन कर दूंगा। Number 1 is short sentences drill. छोटे छोटे सेंटेंसेस का बच्चों से हम ड्रिल करवाते हैं, जैसे हेलो, तो बच्चे भी बोलते हैं hello, what are you doing, what are you doing और लाइक दैट। सो छोटे छोटे सेंटेंसेस का ड्रिल हम करवा सकते हैं। रिप्लेसमेंट ड्रिल, कि आपने बोला आई एम अ teacher, वो बोलेंगे आई एम अ स्टूडेंट, तो teacher को स्टूडेंट के साथ रिप्लेस कर दिए। इमिटेशन, कॉपी करना, आप बड़े बड़े सेंटेंसेस किसी वर्ड को प्रोनाउंस करते हो वो सारे वो इमिटेट करेंगे आपके साथ। टॉक अबाउट एन ऑब्जेक्ट, किसी भी एक ऑब्जेक्ट के बारे में उनको बात करने के लिए बोलिए। डिक्टेशन, हाँ इसको समझिए। डिक्टेशन में क्या करते हैं हम कि कुछ वर्ड्स डिक्टेट करवाते हैं, उन वर्ड्स के बेस पर उनको एक छोटी मोटी कहानियां बनानी होती है, एक पैराग्राफ वो लिखेंगे और फिर उसको ओरली प्रेजेंट करेंगे। यहाँ पे ध्यान रखने वाली बात है कि हम स्पोकन English की बात कर रहे हैं, speaking skill की बात कर रहे हैं, तो बच्चों को ओरली प्रेजेंट करना जरूरी है। डिक्टेशन इज नॉट दैट कि स्पेलिंग चेक हम कर रहे हैं यहाँ पर, it's dictation of some keywords on based on those keywords they have to frame one story और one paragraph and they have to present it in oral sense. Next one is role play, dramatization और पेयर टॉक। आप अलग-अलग रोल असाइन कर देते हो बच्चों को और फिर वो आपस में बात करते हैं। Next one is personal experience sharing. किसी का पर्सनल कुछ एक्सपीरियंस हो, new year celebration, my birthday celebration और my first day in the school, my first day in the college और like that. So they would be sharing their experiences. News reading is there, short speech है, लेक्चर इन अ क्लास और प्रेजेंटेशन, मॉक ओरल इंटरव्यूज। आप बच्चों से इंटरव्यू ले सकते हो, मॉक कुछ क्वेश्चंस आप पूछते हैं, जैसे इंटरव्यू में पूछे जाते हैं अलग अलग तरह के क्वेश्चंस आप पूछ सकते हैं, तो मॉक इंटरव्यू के फॉर्म में आप ये एक्टिविटी करवा सकते हैं। ब्रेन स्टॉर्मिंग, बच्चों को किसी टॉपिक के बारे में ब्रेन स्टॉर्मिंग करवा सकते हैं, किसी प्रॉब्लम के सोल्यूशन पर बेस्ड ब्रेन स्टॉर्मिंग करवा सकते हैं जहाँ वो फ्रीली सोचते हैं, बट अल्टीमेटली आपको ध्यान ये रखना है कि बच्चे उसको ओरली प्रेजेंट करें। स्टोरी टेलिंग इज देयर। अब स्टोरी टेलिंग के भी अलग अलग स्टाइल हैं, skeleton story, circular story, theme picture explanation and picture composition, और that is set of a set of pictures. इसमें जो स्केलेटन स्टोरी है उसमें क्या है कि स्टोरी पूरी नहीं रहती है, उसमें बीच बीच से पोर्शन गायब है, ढांचा रहता है, फ्रेमवर्क रहता है, स्केलेटन जैसे हम कहते हैं ना, स्केलेटन हड्डियां हैं, बट उस पर मसल स्किन ये सारे लगने हैं अभी। तो skeleton story is a type of story where so many things are lacking. तो वो जो लैकिंग है उसको बच्चों को पूरा करना होता है, कंप्लीट करने के बाद क्लास के सामने वो प्रेजेंट करेंगे ओरली। सर्कुलर स्टोरी कि बच्चे एक सर्कुल, सर्कल बना करके बैठ जाएंगे, कोई एक शुरू करेगा फिर अगला उसको आगे आगे बढ़ाते जाएगा, बढ़ाते जाएगा, बढ़ाते जाएगा कि कहानी दो चार पांच सेंटेंसेस मैंने ऐड किया, चार पांच सेंटेंसेस के आगे वाले ऐड करेंगे, इस तरह से वो एक सर्कुलर में स्टोरी कंप्लीट होगी। अगर एक सर्कल में कंप्लीट नहीं हो पाती स्टोरी तो हम दूसरा सर्कल भी पूरा करेंगे। Then is theme picture explanation. कोई एक पिक्चर होता है, उसी पिक्चर को एक्सप्लेन करना होता है, जबकि पिक्चर कॉम्पोजिशन जो है वो सेट ऑफ पिक्चर्स होता है, एक सीक्वेंस में पिक्चर्स लगे होते हैं, उन सारे पिक्चर्स को देख करके कहानी को समझना होता है और फिर कहानी को ओरली प्रेजेंट करना पड़ता है। Then is discussion and debate, you must be knowing it. Now we are coming to the evaluation section, how we have to evaluate speaking skill, कि कैसे इसको हम इवेलुएट करें। इसको इवेलुएट करने के लिए हमें रूब्रिक बनाना पड़ेगा। रूब्रिक क्या है कि उसमें हम पहले क्राइटेरिया लेते हैं और हर एक क्राइटेरिया को हम ग्रेड करेंगे। वहां पर हम उसे परफॉर्मेंस के आधार पर रेट करेंगे कि कोई एक बच्चा किसी एक पर्टिकुलर क्राइटेरिया में कितना बढ़िया परफॉर्म करता है। सो आप एक बार देखिए कि क्या-क्या क्राइटेरिया हम ले सकते हैं speaking skill को इवेलुएट करने के लिए। हम लेंगे प्रोनाउंसिएशन, stress and intonation, body language, content, confidence, vocabulary, accuracy, fluency, appropriacy and overall performance. ये क्राइटेरिया जो बेसिक क्राइटेरिया है ये तो आपको लेना ही लेना है। आप चाहें तो एक्टिविटी के नेचर पर डिपेंड करता है कि आप इसमें से थोड़े से कम या थोड़े से और भी ज्यादा ले सकते हैं। सो, एक तरफ हम क्राइटेरिया लिखेंगे और हर एक क्राइटेरिया के आगे 1 2 3 4 5 पांच तरह के हम जो ग्रेड है, जो रेट है, वो हम लगाएंगे। जैसे जो परफॉर्मेंस बेस्ट रहेगा, अगर प्रोनाउंसिएशन को हम ग्रेड दे रहे हैं और वो बेस्ट परफॉर्मेंस आया है उस बच्चे का कि प्रोनाउंसिएशन बहुत सही कर रहा है, तो हम उसको देंगे हाई या वेरी गुड या 5 मार्क्स देंगे। ये तीन तरह का हमने यहाँ पे रेट यूज किया हुआ है। आप यूज कर सकते हैं high, medium, satisfactory, under performed and unsatisfactory, या फिर आप यूज कर सकते हैं very good, good, average, below average and poor. या फिर आप अगर मार्क्स में देना चाहते हैं तब आप बेस्ट को दे सकते हैं 5, देन 4, 3, 2, और जो अनसेटिस्फैक्ट्री या पुअर परफॉर्मेंस है उसको आप देंगे 1। सो इस तरह से हम इवेल्युएट कर सकते हैं हर एक क्राइटेरिया को। इसको हम दो मोड में कर सकते हैं, एक, अ, सिंक्रोनस और दूसरा असिंक्रोनस। मतलब एक जब एक्टिविटी चल रही है, बच्चा जब स्पीच दे रहा है या फिर कोई जो ओरल एक्सप्रेशन है वो उसी टाइम पर कर रहा है और उसी टाइम पर हम उसको असेस कर रहे हैं तब, या फिर हम उसको वीडियो रिकॉर्डिंग में ले सकते हैं और फिर बाद में हम उसको असेस कर सकते हैं, इवेल्युएट कर सकते हैं। So this is all about speaking skill. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। Thank you, all the best.